नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUNBIK Classes में। हम लोग प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ एएलपी टेक्नीशियन के प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर 19 देखेंगे, जिसमें दिया हुआ सारे 75 प्रश्नों को डिटेल सॉल्यूशन भी करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं पहला प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि 10 ओम और 20 ओम के दो प्रतिरोध है, ए और बी 6 वोल्ट बैटरी के साथ जो है वो श्रेणी क्रम में संयोजित है। यदि we one और we to क्रमशः ए और बी के सिरों पर विभवांतर है और I one I to उनसे होकर प्रवाहित होने वाली धाराएं हैं, तो we one बटा we to और I one बटा आई टू क्रमशः होगा। इस तरह के वो अरेंजमेंट है। ये ए है, ये बी है और ये 10 ओम का है और ये कितना का है, 20 ओम का है, ये 6 वोल्ट है। अब श्रेणीबद्ध क्रम में प्रतिरोध के होने पर विद्युत धारा का मान जो होगा वो समान होगा, यानी जो I one होगा वो आई टू बराबर होगा। आर इक्विवेलेंट बराबर कितना होगा, तो श्रेणी क्रम में है तो R one plus R two हो जाएगा, यानी दस प्लस बीस हो जाएगा, कितना हो गया, तीस हो में होगा। आई बराबर हम लोग जानते हैं वी बटा आर होता है, वी का मान छः है, ये तीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा एक बटा पाँच बराबर कितना, जीरो दशमलव दो एम्पियर, कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव दो एम्पियर हो जाएगा आई का मान। अब प्रतिरोध ए में विभवांतर कितना होगा, भी कितना होगा, तो ए में कितना हो जाएगा I into R A, I कितना दिया हुआ है जीरो पॉइंट टू, आई एक आर ए कितना है दस है, नहीं हो जाएगा दो वोल्ट। उसी तरह प्रतिरोध बी में कितना हो जाएगा भाई बी टू, तो आई गुना आर बी, आई गुना आर बी, आई कितना है जीरो पॉइंट टू गुना बीस बराबर ये कितना हो जाएगा चार वोल्ट। अब प्रश्न में कह रहा है वी वन बटा we to, we one हमारे पास कितना निकला है ए का तो दो है और we to कितना है तो चार है, यानी एक बटा दो हो जाएगा। उसके बाद I one बटा आई टू दोनों सेम है, जीरो पॉइंट टू बटा जीरो पॉइंट टू बराबर कितना हो जाएगा एक, यानी एक बटा दो और एक किस में है चॉइस में, तो आंसर हो जाएगा हमारे पास वो हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है कि अभिसारी लेंस की फोकस दूरी बैगनी, हरा एवं लाल रंगों के लिए ज्ञात किया जाता है। यदि यह क्रमशः एफ बी, एफ जी एवं एफ आर है तो निम्न में से कौन सा सही हो जाएगा। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। बैगनी रंग के प्रकाश अभिसारी लेंस द्वारा कम दूरी पर लाल रंग के सापेक्ष फोकसित होती है, जिसका फोकसन जितना अधिक दूरी पर होगा उसकी फोकस दूरी उतनी ही अधिक होगी। अभिसारी लेंस के लिए विभिन्न रंगों के अगर देखते हैं कि प्रकाश के लिए फोकस दूरी क्या होगा, तो F R greater than F O greater than F Y greater than F G greater than F B, F B greater than F I greater than F B, ये हमारा सीरीज है। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा सी। और विभिन्न रंगों के जो अपवर्तनांक है वो रिफ्रेक्टोमीटर के द्वारा मापा जाता है, रिफ्रेक्टोमीटर के द्वारा मापा जाता है।
अगला है, किसी परीक्षा में 60% छात्र अंग्रेजी और 70% छात्र हिंदी में तथा 40% छात्र दोनों विषय में पास कर गए तो कितने प्रतिशत दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हो गए? तो दोनों विषयों में पास छात्रों का प्रतिशत कितना है, 60 प्लस 70, और उसमें से ये जो 40% जो है वो घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, 90%, यानी पास जो हमारे पास आया वो 90%। तो दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत कितना हो जाएगा, तो 100 में से 90 घटा देंगे तो हमारे पास जो ये 10% आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निश्चित समय में ए तथा बी के द्वारा अलग अलग किए गए कार्य का अनुपात क्रमशः दो अनुपात तीन है। यदि दोनों मिलकर उस कार्य को 24 दिनों में पूरा कर सकते हैं, ए अकेला उसे कितने दिनों में पूरा करेगा? ए और बी का कार्य का अनुपात कितना है, दो अनुपात तीन, और 24 दिन में पूरा करता है, तो अगर दो प्लस तीन और गुना चौबीस कर देंगे तो हमारा कुल कार्य निकल के आ जाएगा कितना, 120 आ जाएगा। अब ए द्वारा कार्य पूरा करने में लगा समय कितना, 120, और उसका ये क्या है, क्षमता है ए का दो, तो हो जाएगा कितना, 60 दिन। यही हमारा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। सुबह एक्स और वाई एक पार्क में एक दूसरे की ओर चल रहे हैं। जब वे एक दूसरे से मिलते हैं तो वाई की छाया सीधे एक्स के सामने पड़ती है। अगर यहाँ पर वाई है, इसका जो छाया है वो किधर पड़ेगा, इधर पड़ेगा, क्योंकि सूरज जो है सुबह पूरब दिशा की ओर निकलती है। तो यहाँ पर वाई हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, क्योंकि एक दूसरे को ये आमने सामने मिल रहे हैं। तो वाई के जो छाया है वो किस दिशा में है, वाई की छाया सीधे एक्स के सामने पड़ती है, एक्स के सामने पड़ रही है। अब एक्स की किस दिशा में मुंह करके खड़ा है, एक्स जो है वो किस दिशा में, तो एक्स का मुंह इधर है और वाई का मुंह इधर है, तो एक्स का मुंह जो हो जाएगा वो किस दिशा में है, तो वो हो जाएगा पूरब दिशा में। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा ए, पूरब दिशा में। उस वेन आरेख का चयन करें जो दिए गए वर्गों के बीच के संबंध को सर्वोत्तम ढंग से निरूपित करता है। तो सबसे क्या होगा, ये होगा विश्व। विश्व के अंदर जो है वो क्या है, एशिया है, और एशिया के जो अंदर है वो क्या है, वो भारत है। तो आंसर हमारा हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, एक आदमी की ओर इशारा करते हुए, एक आदमी की ओर इशारा करते हुए एक महिला ने कहा, अगर ये आदमी है इसकी ओर इशारा करते हुए एक महिला ने कहा, महिला ने कहा कि उसका कोई भाई और बहन नहीं है। आदमी का है जो कोई भाई और बहन नहीं है। मेरी माँ के पति, महिला के माँ हो गई, के पति, ये पति हो गए, के इकलौती बेटी तो वो खुद हो गई, इकलौती बेटी क्योंकि मेरी माँ के पति की इकलौती बेटी वही हो गई, के भाई, महिला के भाई का बहनोई है, यानी भाई के ये क्या है, बहनोई है, क्या है, बहनोई है, तो उस महिला को उस आदमी से क्या संबंध है? तो दोनों पति पत्नी है, यानी इसका आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा बी, पत्नी है। निम्नलिखित में से कौन सा तलवार नृत्य कुमाऊनी जनजाति की युद्ध कला परंपरा को चित्रित करता है? कौन सा तलवार नृत्य कुमाऊनी जनजाति की युद्ध कला परंपरा को चित्रित करता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, छोलिया। छोलिया तलवार नृत्य कुमाऊनी जनजाति की युद्ध कला परंपरा को चिन्हित करता है। छोलिया उत्तराखंड राज्य के कुमाऊं क्षेत्र का एक प्रचलित लोक नृत्य है। यह शादी विवाह या अन्य शुभ अवसरों पर किया जाता है। अगला है, निर्वात में किसी पिंड के स्वतंत्रता पूर्वक गिरने की घटना निम्न में से किस प्रकार का प्रकरण है? आंसर हो जाएगा बी, एक समान त्वरण से। निर्वात में किसी वस्तु का गिरना एक समान त्वरण से गति का प्रकरणन है। यदि वस्तु को निश्चित ऊंचाई से गिराई जाती है तो महत्तम ऊंचाई पर वेग का मान शून्य हो जाता है। जैसे वस्तु पृथ्वी की ओर बढ़ती है, वेग का मान बढ़ते जाता है। पृथ्वी से टकराने के समय वस्तु का वेग महत्तम होता है। वस्तु की ऊंचाई से गिरने की गुरुत्वीय त्वरण जो है वो नियत रहता है। गुरुत्वीय त्वरण का मान जो रहता है वो 9.8 मीटर पर सेकेंड या हम इसे 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेते हैं। गुरुत्वीय त्वरण जो होता है जी का मान होता है कैपिटल जी एम बटा आर स्क्वायर, और गुरुत्वीय त्वरण का मान जो होता है वो ध्रुव पर महत्तम होता है। नेक्स्ट है, विभिन्न यादृच्छिक दिशाओं में प्रकाश को फैलाने की परिघटना को क्या कहा जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, प्रकाश का प्रकीर्णन, स्कैटरिंग ऑफ लाइट कहलाता है। जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल कण एवं अन्य पदार्थों के सूक्ष्म कण पाए जाते हैं, जो प्रकाश सभी दिशाओं में फैल जाता है, इसे प्रकीर्णन कहते हैं। वैज्ञानिक रैले के अनुसार प्रकीर्णित प्रकाश की जो तीव्रता होता है S proportional to one by lambda four होता है। अगला है, पच्चीस हजार रुपये बीस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्षों में कितने रुपये हो जाएंगे? तो बस लगा दीजिए फार्मूला, ए बराबर होता है P into one plus R बटा हंड्रेड के पावर टी होता है। P कितना दिया हुआ है, पच्चीस हज़ार दिया हुआ है, वन प्लस बीस बटा सौ के पावर तीन, यानी हो जाएगा पच्चीस हज़ार गुना छः बटा पाँच के पावर क्यू, ये हो जाएगा पच्चीस हज़ार और गुना दो सौ सोलह बटा एक सौ पच्चीस। जब हल कीजिएगा तो तैंतालीस हज़ार दो सौ रुपया हो जाएगा। आंसर हमारे पास आ जाएगा, वो कितना हो जाएगा, बी हो जाएगा। इनमें से किस दशमलव प्रसार शांत है? इनमें से किस भिन्न का दशमलव प्रसार शांत है? तो शांत दशमलव प्रसार यदि परिमेय जो है वो P बटा Q के सरलतम रूप में हर जो हर है टू के पावर m गुना पाँच के पावर n या टू के पावर m या पाँच के पावर n के रूप में हो तो उसका दशमलव प्रसार शांत होता है। अब विकल्प डी में देखते हैं, छः बटा पंद्रह है, यानी हो जाएगा दो बटा पाँच, यानी दो बटा पाँच के पावर क्या है, वो वन है, यानी छः बटा पंद्रह का दशमलव प्रशांत जो है वो शांत होगा, आंसर डी हो जाएगा। इस फॉर्म में होना चाहिए जो है दशमलव रूप में हो, जिसमें हर जो है टू के पावर एम गुना एम पाँच के पावर एन हो या टू के पावर एम या पाँच के पावर एन के रूप में हो। नेक्स्ट है कथन एवं निष्कर्ष के प्रश्न। अजैव निम्नकरणीय प्लास्टिक के बढ़ते उपयोग से अतः पादप एवं पशु जीवन के लिए गंभीर खतरा उत्पन्न हो जाएगा। निष्कर्ष है, यदि अजैवनीकरणीय प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया जाता है तो मानवता को विलुप्त होने का सामना नहीं करना पड़ेगा। दूसरा है, प्लास्टिक के व्यापक उपयोग से मानवता पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, न तो एक और न ही दो पालन कर रहा है। अजैव निम्नकरणीय प्लास्टिक के बढ़ते उपयोग से अतः पादप एवं पशु जीवन के लिए गंभीर खतरा उत्पन्न हो जाएगा। अर्थात यदि अजैवनीकरणीय प्लास्टिक पर प्रतिबंध लग जाएगा तो ऐसा जरूरी नहीं कि मानवता को विलुप्त होने का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मानवता के विलुप्त होने के कई और कारण भी हो सकते हैं। नेक्स्ट है अवधारणाएं के प्रश्न। पौधे अन्य पौधे के साथ अतिरिक्त पोषक तत्व साझा करते हैं। उससे पहले क्या है अवधारणा, एक वैज्ञानिक कहते हैं कि पेड़ जंगल में अन्य पेड़ों के साथ संवाद कर सकते हैं और पोषक तत्वों को भी साझा कर सकते हैं। तो अवधारणा, पौधे अन्य पौधों के साथ अतिरिक्त पोषक तत्व साझा करते हैं, पृथ्वी के नीचे सब कुछ जुड़ा हुआ है। और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, केवल एक अंतर्निहित है। कथन के अनुसार पौधे अन्य पौधों के साथ अतिरिक्त पोषक तत्व साझा करते हैं, इसलिए केवल अवधारणा एक जो है वो अंतर्निहित है। अगला प्रश्न है कथन एवं निष्कर्ष का। कुछ मशीनें जो है वो क्या है, पतंग है। यहाँ पर ये कुछ मशीनें हैं और ये जो है वो क्या है, वो पतंग है। ये जो है मशीनें और ये पतंग है। उसके बाद कह रहा है कोई भी मशीन कबूतर नहीं है। कोई भी मशीन जो है वो क्या है, कबूतर नहीं है, कबूतर नहीं है। अब निष्कर्ष पे आइए, कुछ मशीनें कबूतर है, बिल्कुल गलत। सभी पतंग कबूतर है, गलत। कुछ पतंग कबूतर नहीं है, यह सही है। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी, केवल निष्कर्ष थर्ड अनुसरण करता है। हड़प्पा स्थल पर खाली स्थान में हल रेखाओं के निशान खोजे गए हैं और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कालीबंगा। हड़प्पा स्थल पर कालीबंगा में हल रेखाओं के निशान खोजे गए हैं। कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। इस स्थल की खोज अमलांद घोष ने की थी और बी के थापर एवं बी बी लाल ने उत्खनन का कार्य किया था। मोहनजोदड़ो के भवन अधिकांशतः पक्की ईंटों के बने थे, जबकि कालीबंगा के जो भवन है वो कच्ची ईंटों के बने थे। कालीबंगा से भूकंप का साक्ष्य मिला है। कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न है कि चार ओम प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए बारह ओम के कितने प्रतिरोधकों को समानांतर क्रम में संयोजित किया जाना चाहिए। तो समानांतर क्रम में होता है वन बाई आर इक्विवेलेंट बराबर one by R one plus one by R two plus one by R three dot dot dot. अब वन बाई आर इक्विवेलेंट कितना आना है, चार आना है, तो यहाँ पर दिया हुआ है बारह। अब ये कितने लगाना है, एक एक हो गया, ये दो हो गया, अगर हम तीन लगाते हैं तो ये दोनों मान जो है वो बराबर होना चाहिए। तो वन बाई फोर इधर बाई हो गया तीन बटा बारह, ये भी चार, यानी ये भी वन बाई फोर बराबर हो जाता है। यानी हमें तीन प्रतिरोधक को लगाना होगा, कितने कितने ओम के, तो बारह बारह ओम को लगाना होगा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा हो जाएगा ए। जब किसी पिंड को भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर ले जाया जाता है तो इसका भार, आंसर हो जाएगा बी, बढ़ता है। जब किसी पिंड को भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर ले जाया जाता है तो इसका भार बढ़ता है। डब्लू बराबर जो होता है द्रव्यमान एम गुना गुरुत्वीय त्वरण जी होता है। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ता है, इसी कारण किसी पिंड का भार भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर बढ़ता है। पृथ्वी के सतह से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान जो है वो घटेगा। पृथ्वी से ऊपर जाइए या नीचे जाइए, गुरुत्वीय त्वरण का मान जो है वो घटता है। अगला है, दो संख्याओं का एलसीएम उनके एचसीएफ का छः गुना है, यदि उनमें से एक संख्या पैंतालीस है तथा एचसीएफ और एलसीएम का योग तीन सौ पंद्रह है तो दूसरी संख्या क्या होगा। अब कह रहा है कि एलसीएम और एचसीएफ किस अनुपात में है, छः अनुपात एक है। अगर दोनों को जोड़ेंगे तो कितना होगा, सात यूनिट। अब सात यूनिट के बराबर मान दिया हुआ है कितना, तीन सौ पंद्रह। एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, तीन सौ पंद्रह बटा सात बराबर कितना हो जाएगा, पैंतालीस। तो छः यूनिट का मान कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा छः गुना पैंतालीस। अब सूत्र में कह रहा है कि पहली संख्या पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर क्या होता है, एलसीएम गुना एचसीएफ होता है। पहली संख्या दिया हुआ है हमारे पास, कह रहा है एक संख्या कितना दिया है, पैंतालीस दिया हुआ है, तो दूसरी संख्या हमको निकल जाएगा। ये दूसरी संख्या एलसीएम कितना दिया हुआ है, छः यूनिट दिया हुआ है, तो छः गुना पैंतालीस। एचसीएफ कितना दिया हुआ है, तो एचसीएफ भी दिया हुआ है पैंतालीस, एक यूनिट दिया है तो पैंतालीस। यहाँ पर दूसरी संख्या बराबर हमारे पास कितना हो जाएगा, छः गुना पैंतालीस गुना पैंतालीस अब बटा पैंतालीस, पैंतालीस पैंतालीस कट जाएगा, कितना आएगा, दो सौ सत्तर। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, यदि ए अनुपात बी बराबर पाँच अनुपात तीन है तो आठ ए माइनस आठ बी अनुपात आठ ए प्लस आठ बी का मान क्या होगा। यहाँ पर सीधे सीधे ए बराबर पाँच रख लेना देना है, बी बराबर तीन रख देना है। और ये रखते हैं आठ गुना पाँच माइनस पाँच गुना तीन अनुपात हो जाएगा आठ गुना पाँच प्लस पाँच गुना तीन, यानी पच्चीस अनुपात पचपन बराबर पाँच अनुपात कितना हो जाएगा, ग्यारह। आंसर हमारा हो जाएगा बी। निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के जगह पर आने वाली आकृति का चयन करें और इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। दिए गए विकल्पों में से वह वर्ण समूह चुने जो निम्नलिखित श्रृंखला के प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगा। तो आइए देखते हैं, टी से जो हमारे पास बाई गया है वो प्लस फाइव गया है, बाई से बाई गया है जीरो है, और फिर बाई से डी गया है ये प्लस फाइव है, डी से डी गया है जीरो है, अब डी से प्लस फाइव जाएगा तो कौन सा होगा, आई होगा। अगला क्या है, ए से ए गया है जीरो, ए से एफ गया है प्लस फाइव और फाइव से फिर एफ से एफ गया जीरो, जीरो से के गया है तो वो प्लस फाइव और के से अवरी जाएगा जीरो के तो होगा के। आई के यहाँ पर कौन सा ऑप्शन है, तो एक ही ऑप्शन मिल रहा है, ऑप्शन जो हो जाएगा वो हमारा ए हो जाएगा। दिए गए पैटर्न को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या का चयन करें जो प्रश्नवाचक चिन्ह के जगह पर आ सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं कि अगर बयालीस बयालीस गुना अट्ठारह बटा तीन करते हैं तो हो जाएगा बयालीस गुना छः बराबर कितना हो जाएगा दो सौ बावन, ये छः से कट जा रहा है तो दो सौ बावन हो जाएगा। उसी तरह अगर दूसरा कॉलम में देखते हैं सैंतीस गुना चौबीस बटा तीन तो ये हो जाएगा आठ से कटेगा तो सैंतीस गुना आठ बराबर दो सौ छियानवे। तो तीसरा भी अगर हम निकालेंगे तो पाँच सौ चालीस गुना तीन अगर हम करेंगे, क्योंकि अगर ये क्या करते हैं एक्स गुना छत्तीस बटा तीन बराबर पाँच सौ चालीस, तीन को इधर किए गए तो वही पाँच सौ चालीस गुना तीन करते हैं। अब बटा कितना करना होगा, छत्तीस करना होगा, तो हमारा एक्स के मान निकल जाएगा। तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, पैंतालीस आएगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से क्या खाद और जल प्रदूषण का कारण नहीं है, और इसका आंसर हो जाएगा सी, आवारा जानवरों द्वारा काटना। आवारा जानवरों द्वारा काटना खाद और जल प्रदूषण का कारण नहीं है। जल में अवांछनीय कारकों या पदार्थों को जुड़ जाने को जल प्रदूषण कहते हैं। जल में क्लोराइड, आयरन, आर्सेनिक की मात्रा अधिक पाई जाती है जो जल प्रदूषण का कारण है। पृथ्वी पर उपलब्ध जल की मात्रा का केवल दो दशमलव पाँच से तीन परसेंट ही स्वच्छ जल है। पारा युक्त जल पीने से मिनी माता रोग हो जाता है। एस्बेस्टस के रेशों से युक्त जल के सेवन करने से एस्बेस्टोसिस नामक जल रोग हो जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं कि एक विज्ञान की पुस्तक में ए और बी द्वारा निम्न नामांकित दो छड़ चुंबकों को चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को दर्शाया गया है। ए में छह रेखाएं जिसके दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है और बी में उसके उत्तरी ध्रुव में तीन रेखाएं निकलती है। ए के समर्थ बी की समर्थ खाली स्थान होगी। चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं जितनी अधिक होती है चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता उतनी अधिक होती है। अगर ए की बात करें तो फार्मूला होता है N mu naught I, N के जगह पर छः म्यू नोट आई हो जाएगा। बी की बात करें तो थ्री म्यू नोट आई हो जाएगा, यानी हमारे पास जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, दुगनी हो जाएगा। यानी जो हमारे पास आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, ए की सामर्थ्य बी की सामर्थ्य से दुगनी होगी। निम्नलिखित में से किस पर गुरुत्वीय त्वरण निर्भर नहीं करता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, पृथ्वी की सतह के निकट पिंड के द्रव्यमान पर। गुरुत्वीय त्वरण पृथ्वी के सतह के निकट पिंड के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। गुरुत्वीय त्वरण जी बराबर होता है कैपिटल जी एम बटा आर स्क्वायर होता है, जो केंद्रीय वस्तु के द्रव्यमान एवं केंद्रीय वस्तु तथा उस वस्तु के बीच की दूरी एवं गुरुत्वीय त्वरण जो निर्भर नहीं करता है।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पर गुरुत्वीय त्वरण निर्भर नहीं करता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पृथ्वी की सतह के निकट पिंड के द्रव्यमान पे। गुरुत्वीय त्वरण पृथ्वी के सतह के निकट पिंड के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। गुरुत्वीय त्वरण निर्भर करता है केंद्रीय वस्तु के द्रव्यमान पर एवं केंद्रीय वस्तु तथा उस वस्तु के बीच की दूरी पर। गुरुत्वीय त्वरण निर्भर नहीं करता है उस वस्तु के द्रव्यमान पर जिसके लिए यह निकाला जाता है। अगला है किसी संख्या का एक बटा आठ भाग उसके एक बटा पंद्रह भाग से पैंतीस अधिक है तो संख्या क्या है। तो एलसीएम निकाल लेंगे सबसे पहले आठ और पंद्रह के कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। अब एक सौ बीस के एक बटा आठ करेंगे तो ये पंद्रह हो जाएगा और ये एक सौ बीस के एक बटा पंद्रह करेंगे तो ये हो जाएगा आठ। इन दोनों में जो अंतर है वो कितने का है, सात का है। कितना का है, सात का। तो सात यूनिट बराबर हमारे पास दिया हुआ है जो भाग से पैंतीस अधिक है यानी पैंतीस, तो एक सौ बीस यूनिट का क्या हो जाएगा, तो हमारे पास एक सौ बीस यूनिट का आ जाएगा पैंतीस बटा सात गुना एक सौ बीस बराबर कितना, छः सौ। तो अभी संख्या जो हमारे पास आ गया वो हो जाएगा सी, छः सौ आ जाएगा। Sine square theta minus three sine theta plus two बराबर जीरो निम्न में से किस स्थिति का सही होगा। तो आइए इसे सोल्व करते हैं। Sine square theta minus two sine theta minus sine theta plus two बराबर जीरो। बस इसे तोड़े हैं थ्री साइन थीटा को, फिर आगे साइन थीटा जो हम कॉमन ले लेंगे, sine theta minus two minus one common लेंगे तो साइन थीटा माइनस टू बराबर जीरो हो जाएगा। इसे और सोल्व करेंगे तो sine theta minus one into sine theta minus two बराबर जीरो हो जाएगा। साइन थीटा वन बराबर कितना हो जाएगा, तो साइन नाइन्टी डिग्री, तो थीटा बराबर हो जाएगा नाइन्टी डिग्री और sine theta equal to not two होगा। तो इसका जो आंसर हमारे पास आएगा वो क्या हो जाएगा, डी। अगला प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में वह संख्या चुने जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आता है। पाँच से ग्यारह गया यानी पाँच गुना दो दस हो जाएगा प्लस एक ग्यारह हो जाएगा। ग्यारह से पच्चीस गया यानी ग्यारह गुना दो और प्लस कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो ग्यारह दूनी बाईस और तीन पच्चीस। अब पच्चीस से पचपन है तो देखिए पच्चीस गुना दो करिए या प्लस पाँच कीजिए, पच्चीस दूनी पचास प्लस, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि एक से तीन, तीन से पाँच, पाँच से सात ही बढ़ेगा, लेकिन ये गुना दो दो तो कर रहा है। तो अगर हम दो सौ तैंतालीस को देखेंगे तो दो सौ तैंतालीस गुना दो तो होगा। अब ये कितना दूर तक बढ़ेगा, तो पच्चीस से पचपन जो गया था वो पाँच से हुआ था, इसमें सात हो जाएगा और इसमें कितना हो जाएगा नौ, और नौ के बाद जो होगा ग्यारह, यानी प्लस ग्यारह जोड़ेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा चार सौ संतानवे। दो सौ तैंतालीस गुना दो प्लस ग्यारह, चार सौ संतानवे, आंसर बी हो जाएगा। अगला है अक्षरों के उस संयोजन को चुने जो दी गई श्रृंखला में रिक्त स्थानों पर क्रमिक रूप से रखे जाने पर श्रृंखला को पूरा करेगा। सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा डी।
नेक्स्ट है, यदि पिक्चर को इस रूप में लिखा जाता है तो माउंटेन को कैसे लिखा जाएगा। यहाँ पर देखिए कि P plus दो करता है तो हमारे पास जो है वार आया है, I minus एक करेगा तो हमारे पास क्या होगा, H होगा। अगर C से हम क्या करेंगे, प्लस दो करेंगे तो हमारे पास जो आएगा वो हो जाएगा E आएगा। और उसके बाद T से अगर हम माइनस एक करते हैं तो हमारे पास कितना आ जाएगा, तो वो आ जाएगा S आएगा। इसी तरह जो हमारा सीरीज चल रहा है वो कितना है, प्लस दो माइनस एक प्लस दो माइनस एक प्लस दो माइनस एक का चल रहा है। माउंटेन में हम इस देखेंगे एम का अगर हम प्लस दो देखते हैं, प्लस दो देखते हैं तो क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा। ओ को हम माइनस एक देखते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ओ को माइनस एक देखेंगे तो एन हो जाएगा। इसी तरह जब पूरे देखेंगे अगला प्लस दो देखेंगे किसमें, यू को, तो आंसर जो हमारे पास निकल के आएगा वो हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा, ए। एतमाद उद दौला या एतिमाद उद दौला का मकबरा कहाँ स्थित है? सही आंसर हो जाएगा सी, आगरा में स्थित है। एतमाद उद दौला का मकबरा मुगल बादशाह जहांगीर की पत्नी नूरजहां ने बनवाया था। एतमाद उद दौला नूरजहां के पिता का दिया गया उपाधि था, जिनका मूल नाम ग्यास बेग था। अगला है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की विधि क्या कहलाती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा option C, heat and trial विधि। क्या कहते हैं, हीट एंड ट्रायल मेथड। रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की चार विधियां हैं। एक तो है जांच एवं त्रुटि विधि, दूसरा है आंशिक समीकरण विधि, तीसरा है संयोजकता विधि और चौथा है आयनिक समीकरण विधि। रासायनिक समीकरण के संतुलन में अभिकारकों को कुल परमाणु प्रतिफलों के कुल परमाणु के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, असत्य संबंध कौन सा है? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, वस्तु को दी गई ऊष्मा del Q proportional to one by जो एम होता है वो असत्य है और बाकी जो ये सब है वो सही है। अब परमाणु भार गुना विशिष्ट ऊष्मा बराबर छः दशमलव चार लगभग, इसे ड्यूलॉग या पेटिट का नियम भी कहते हैं। तो आंसर हमारे पास आ जाएगा डी। अगला है, एक श्रृंखला दिया हुआ है तो उसे हल करना है, क्या होगा? तो एक माइनस एक बटा पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, तो चार बटा पाँच से लिख सकते हैं। एक माइनस एक बटा छः को क्या लिख सकते हैं, पाँच बटा छः लिख सकते हैं। अगला को क्या लिख सकते हैं, छः बटा सात। इसी तरह लास्ट वाला को क्या लिख सकते हैं, तो सोलह माइनस एक पंद्रह बटा सोलह। अब यहाँ देख रहे हैं कि ये जो तिरछे तिरछे है वो कट जा रहा है, तो यहाँ कहीं पर पंद्रह पंद्रह भी कट जाएगा, लास्ट में जो बचेगा वो चार बटा सोलह बचेगा, ये भी चार बार में कट जाएगा, यानी आंसर जो हमारे पास आएगा वन बटा फोर आएगा। पाँच एक्स माइनस थ्री एक्स गुना x plus four minus two x plus five गुना थ्री एक्स माइनस फोर को हल करना है। आइए इसे गुना करते हैं तो पाँच एक्स स्क्वायर प्लस बीस एक्स माइनस थ्री एक्स माइनस बारह माइनस छः एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स माइनस पंद्रह एक्स प्लस क्या हो जाएगा बीस। तो ये हो जाएगा कितना, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस दस एक्स और प्लस आठ हो जाएगा। आंसर जो हमारे पास आएगा वो हो जाएगा बी। वह सही विकल्प चुने जो दिए गए शब्दों को उस क्रम को दर्शाता है जिसमें वे अंग्रेजी शब्दकोश में आते हैं। अगर इसे करेंगे तो आंसर जो हमारे पास निकल के आ जाएगा वो हो जाएगा बी। सबसे पहले जो शुरू होगा टेम्ब्रिंड से शुरू होगा और जो लास्ट जाएगा वो कौन जाएगा, टी ई आर टी ये होगा। तो आंसर हमारे पास जो होगा टर्टियरी, तो आंसर बी हो जाएगा। उस विकल्प का चयन कीजिए जिसके शब्दों के मध्य वही संबंध है जो दिए गए शब्द युग्म के शब्दों के मध्य है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, पदार्थ और भौतिकी, हस्तलेख ग्राफोलॉजी, पदार्थ और भौतिकी। निम्नांकित चार आकृतियों में से तीन में एक विशिष्ट प्रकार की समानता है, एक असंगत है। असंगत आकृति को चयन कीजिए। आंसर हो जाएगा कौन सा, वो हो जाएगा डी। डी को छोड़कर अन्य सभी आकृति में जो तीर है एवं त्रिभुज एक ही साइड में है, अतः आकृति जो है वो डी असंगत है। किस संशोधन के तहत गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, छप्पनवें संशोधन के तहत गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। छप्पनवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के तहत गोवा विधानसभा के सदस्यों की संख्या तीस निश्चित की गई थी। वर्तमान में गोवा विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? चालीस है। गोवा को उन्नीस सौ इकसठ में पुर्तगालियों से मुक्त कर दमन तथा दीव के साथ मिलाकर केंद्रशासित प्रदेश बनाया गया था। और इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत मतदान की उम्र इक्कीस वर्ष से घटाकर अट्ठारह वर्ष किया गया था। एलुमिनोथर्मिक प्रक्रिया में एआई की भूमिका खाली स्थान की होती है। आंसर हो जाएगा सी, अपचायक अभिकर्मक। एल्यूमिनोथर्मिक प्रक्रिया में एएल की भूमिका खाली स्थान की होती है, अपचायक अभिकर्मक, रिड्यूसिंग एजेंट का। एल्यूमिनियम प्रक्रिया में एल्यूमिनियम की भूमिका अपचायक अभिकर्मक की होती है। धातुओं के ऑक्साइड को एल्यूमिनियम चूर्ण के साथ उच्च ताप पर गर्म करने पर धातुएं प्राप्त होती है। यह क्रिया ऊष्माक्षेपी है तथा इसको एल्यूमिनोथर्मिक विधि कहते हैं। नेक्स्ट है, एक वास्तविक गैस एक आदर्श गैस की भांति व्यवहार करती है यदि इसके आंसर हो जाएगा डी, दाब निम्न तथा ताप जो होता है वो उच्च होता है। वह गैस जो आदर्श गैस समीकरण का पालन करता है आदर्श गैस कहते हैं। आदर्श गैस का समीकरण क्या होता है? पीवी बराबर एन आर टी। वह गैस जो आदर्श समीकरण का पालन नहीं करता है उसे वास्तविक गैस कहते हैं। और वास्तविक गैस का जो फार्मूला होता है उसे वंडरवाल के नियम भी कहते हैं, P plus A N square बटा V square into V minus N B बराबर एन आर टी। ये वंडरवाल इक्वेशन है। अगला प्रश्न है, यदि साइन स्क्वायर थीटा प्लस सात कॉस स्क्वायर थीटा बराबर छः है और जीरो से नाइन्टी डिग्री तक के बीच थीटा है तो थीटा का मान ज्ञात कीजिए। तो आइए इसे सोल्व करते हैं। Three sine square theta plus seven into one minus sine square theta लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा को इक्वल टू छः Three sine square theta plus seven minus seven sine square theta बराबर छः, तो माइनस चार साइन स्क्वायर थीटा बराबर minus one, sine square theta बराबर कितना हो जाएगा, वन बटा फोर हो जाएगा। तो साइन थीटा बराबर हो जाएगा under root one by four यानी वन बाई टू, थीटा का मान जो हो जाएगा तीस डिग्री, क्योंकि साइन तीस डिग्री का भी मान होता है कितना, वन बाई टू होता है। आंसर हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, एक यदि एक समचतुर्भुज के विकर्ण 10 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर है तो समचतुर्भुज का परिमाप क्या होगा। तो सूत्र से होता है कि D one square plus D two square बराबर फोर ए, क्या होता है, फोर ए स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर दिया हुआ है दस के स्क्वायर प्लस चौबीस के स्क्वायर बराबर चार ए स्क्वायर, यानी ये सौ हो जाएगा प्लस पाँच सौ छिहत्तर बराबर चार ए स्क्वायर छः सौ छिहत्तर बराबर दो ए के होल स्क्वायर, दो ए बराबर हो जाएगा अंडर रूट छः सौ छिहत्तर, दो ए बराबर कितना हो जाएगा छब्बीस, ए बराबर कितना हो जाएगा तेरह। हमारे पास जो आंसर आ जाता है ए बराबर तेरह। अब परिमाप पूछ रहा है, समचतुर्भुज का परिमाप बराबर चार गुना ए होता है, यानी चार गुना तेरह बावन सेंटीमीटर, आंसर हो जाएगा टी। छापामार को पकड़ने की कला, छापामार, गेंदबाज, प्रतिरक्षक, और इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, तो हो जाएगा ए, गेंदबाज। गेंदबाज को छोड़कर अन्य सभी छापामार, छापामार को पकड़ने की कला है। नेक्स्ट है, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें दी गई आकृति अंतर्निहित है, घुमाने की अनुमति नहीं है। आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। 2024 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ आयोजित किया जाएगा? सही जवाब हो जाएगा ए, फ्रांस में किया जाएगा। और 2028 में कहाँ किया जाएगा? तो वो किया जाएगा लॉस एंजलिस में। कहाँ पे? लॉस एंजल्स में किया जाएगा। और ये कहाँ है? तो ये अमेरिका में है, अमेरिका में है। किसी वास्तविक विलयन में विलेय के कण व्यास में खाली स्थान से छोटे होते हैं, और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, दस के पावर माइनस नाइन मीटर से छोटे होते हैं। किसी वास्तविक विलयन में विलेय के कण का व्यास दस के पावर माइनस नौ मीटर से छोटे होते हैं। वास्तविक विलयन सजातीय मिश्रण होता है। वास्तविक विलयन में कण, अणु या आयन होते हैं जो पूरे विलायक में समान रूप से फैले होते हैं। वास्तविक विलयन का उदाहरण है पानी में घुली चीनी और पानी में घुला हुआ नमक है। अगला है, इनमें से कीटोन का कौन सा क्रियाशील समूह है? और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा B, C double bond O जो होता है वो कीटोन का क्रियाशील समूह है। अगर हम बात करते हैं एल्डिहाइड का तो वो होता है सी एच ओ। कार्बोक्सिलिक अम्ल का R C double O H होता है। एस्टर की बात करें तो सी डबल ओ आर होता है।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित बार ग्राफ तीन कंपनियां पी क्यू आर द्वारा छः वर्षों में 2013 से 18 के दौरान इलेक्ट्रिक आयरनों के उत्पादनों हज़ार की संख्या को दर्शाया है। बार ग्राफ के आधार पर दिए गए प्रश्न को आप उत्तर दीजिए। तीन कंपनियां पी क्यू आर द्वारा छः वर्षों में है। कंपनी जो है क्यू के लिए 2013 से 16 के दौरान इलेक्ट्रिक आयरनों के उत्पादन में लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? 2013 में आयरनों का उत्पादन कितना हुआ था? तीस हज़ार हुआ था। और 2016 की बात करते हैं, 2016 में तो हुआ था कितना? पैंतालीस हज़ार। वृद्धि कितना हुआ? पैंतालीस माइनस तीस बराबर हो जाएगा पंद्रह हज़ार। तो वृद्धि प्रतिशत बराबर हो जाएगा हमारे पास कितना? पंद्रह बटा तीस गुना सौ यानी पचास परसेंट। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, एक तिर्यक रेखा पी दो समानांतर रेखाएं एल और एम को प्रतिच्छेदित करती है। इस प्रकार प्राप्त अंतःकोने के द्विभाजकों द्वारा निर्मित चतुर्भुज निश्चित तौर पर एक खाली स्थान होगा। आंसर हो जाएगा कौन सा? तो डी। इस प्रकार जो फिगर में इस तरह होगा, अंतःकोणों के द्वारा निर्मित चतुर्भुज होगा, निश्चित तौर पर एक आयत होगा। आठ मित्र A B C D E F G और एच एक गोल मेजे के परित वामावर्त रूप से एक दूसरे के समान दूरी पर इस क्रम में केंद्र की ओर अभिमुख करके बैठे हैं। यदि एच जो है वो दक्षिण दिशा में है, किस तरह के? एच दक्षिण दिशा में बैठा है तो सी किस दिशा में बैठा हुआ है? एच जो है वो दक्षिण दिशा में है, तो यहाँ पर से शुरू कीजिए, यहाँ पर ए हो जाएगा क्योंकि एच सबसे लास्ट है, यहाँ पर बी हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा, यहाँ पर डी हो जाएगा, यहाँ पर ई होगा, यहाँ पर एफ होगा, यहाँ पर जी होगा, क्योंकि आठ मित्र एक गोल मेज पे परित वामावर्त रूप से समान दूरी पर इसी क्रम में केंद्र की ओर अभिमुख करके बैठा हुआ है। यदि एच दक्षिण दिशा में बैठा है तो सी किस दिशा में होगा? तो सी का जो दिशा हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इधर हो जाता है पूरब और इधर हो जाता है उत्तर, और सी हमारा कहाँ है? तो यहाँ पर है। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, उत्तर पूरब। एक विशिष्ट कूट भाषा में प्रेटी को इस रूप में और साइंस को इस रूप में लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में प्रिंस को किस रूप में लिखा जाएगा? यहाँ अक्षरों को एक निश्चित संख्या में कूट किया गया है, ऐसा नहीं कि स्थानीय मान किया गया अल्फाबेटिकल का, यहाँ एक निश्चित खुद से किया है। पी का आठ दिया गया है, आर का नौ दिया गया है, इस तरह दिया गया है। आई की अगर हम बात करें तो दो दिया गया है, एन के बात करें तो एक दिया गया है, सी का पाँच दिया हुआ है, ई का मान चार दिया हुआ है। तो हमारे पास जो आएगा कितना आएगा प्रिंस का, वो हो जाएगा बी। 2023 में शांति का नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? आंसर हो जाएगा डी, नरगिस मोहम्मदी है। ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ मानवाधिकारों एवं स्वतंत्रता को बढ़ावा देने के कारण नरगिस मोहम्मदी को वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और साहित्य में 2023 का जॉन ओलाफ फॉस को दिया गया है। साइक्लोपेंटेन में एकल बंधों की कुल संख्या कितनी होती है? साइक्लोपेंटेन में इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये निकालते हैं। साइक्लोपेंटेन में एकल बंधों की कुल संख्या, साइक्लोपेंटेन सी यहाँ पर सी होगा, यहाँ पर सी होगा, पाँच सी होना चाहिए, यहाँ पर पाँच हो गया। ये एक दूसरे के बॉन्ड से बंधे हुए हैं। यहाँ पर एच होगा, यहाँ पर एच, यहाँ पर एच, क्योंकि सी जो होता है वो चार बॉन्ड से बना होता है। यहाँ पर एच होगा, यहाँ पर एच और यहाँ पर एच और एक यहाँ पर एच। तो हमारे पास एकल बंध कितने होंगे वो काउंट करना होगा। तो आइए काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, यानी आंसर जो हमारे होगा वो हो जाएगा पंद्रह। साइक्लोपेंटेन समचक्रीय हाइड्रोकार्बन यौगिक है। प्रत्येक श्वसन चक्र के दौरान जब वायु अंदर ली जाती है और बाहर निकाली जाती है तो फेफड़ों में हमेशा कुछ मात्रा में वायु होती ही है, ताकि ऑक्सीजन को अवशोषित करने और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ने के लिए पर्याप्त समय मिल सके। वायु की इस मात्रा को क्या कहा जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा सी, अवशिष्ट मात्रा, रेसिडुअल वॉल्यूम कहा जाता है। सामान्य श्वसन के दौरान एक बार ली गई या निकाली गई वायु का आयतन प्रवाही आयतन जो टीवी कहलाता है, यह लगभग कितना है? 500 मिली होती है। नेक्स्ट है, 200 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 300 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को 50 सेकंड में पार कर ले जाती है, तो रेलगाड़ी की गति क्या होगी? गति या चाल बराबर होता है रेलगाड़ी की जो हमारे पास है लंबाई या प्लस जो है प्लेटफॉर्म की लंबाई बटा कितना होता है, कितने सेकंड में? 50 सेकंड में, यानी 500 बटा 50 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। अगर किलोमीटर में आंसर दे रहा है तो ये जो 10 आया है उसको 18 बटा पाँच से गुना कर दीजिए, आ जाएगा 36 किलोमीटर पर आवर। अगला है आंसर जो हो जाएगा सी, समीकरण two x square minus three x minus बीस बराबर जीरो के मूल ज्ञात कीजिए। Two x square minus three x minus बीस का जो है वो मूल ज्ञात करना है, तो अल्फा और क्या निकालना है, बीटा निकालना है। आइए इसको थोड़ा सा और सिंपल वे में तोड़ते हैं। टू एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस पाँच एक्स माइनस बीस बराबर जीरो लिख सकते हैं। इसलिए लिखे हैं कि माइनस आठ एक्स प्लस पाँच एक्स करेंगे तो बच जाएगा माइनस थ्री एक्स। इसे और थोड़ा तोड़ेंगे तो टू एक्स कॉमन ले लेते हैं, एक्स माइनस फोर प्लस पाँच कॉमन लेते हैं, एक्स क्या होगा minus four equal to zero. अब ये हो जाएगा two x plus five into x minus four बराबर जीरो, एक्स बराबर आएगा माइनस फाइव बाई टू और यहाँ से आएगा चार। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, यदि का ए का अर्थ प्लस है, बी का अर्थ माइनस, सी का अर्थ गुना, डी का अर्थ प्लस है, तो दिए गए सॉरी डी का अर्थ भागा, तो दिए गए व्यंजक का मान कितना होगा। जब प्रश्नों के अनुसार इसे सजाएंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, चौवालीस प्लस सात, चौवालीस प्लस सात माइनस नौ गुना सात प्लस चौबीस माइनस उन्नीस प्लस अट्ठारह भागा छः गुना चार, बस इसे सोल्व कर दीजिएगा, आंसर हमारे पास आ जाएगा, वो हो जाएगा पाँच सी। अगला प्रश्न है कि ऊपर दिए गए अनुक्रम को देखकर बताइए कि अच्छा निम्न समूह का हिस्सा नहीं के ऊपर वाला अनुक्रम को देखकर बताना है। तीन तीन का सीरीज है, एक ये है, एक दो है, ये तीन है, ये चार है, तीन तीन का सीरीज है। अगर हम पहले ए ओ और प्लस में देखेंगे तो ए से हो गया है प्लस छः है, देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच प्लस छः है। ओ से प्लस में गया, ये भी प्लस छः है। ओ से यहाँ से एक दो तीन चार पाँच, ये छठा प्लस। इसी तरह देखना है तो एम बी फाइव में प्लस छः छः का ही सीरीज चलेगा, एन थ्री टू में भी प्लस छः प्लस छः चलेगा, लेकिन डॉलर जो दिया गया है हमारे पास उसमें नहीं है, तो डॉलर दिया गया है इसमें हमारा सीरीज नहीं चल रहा है। ये से यहाँ तक दो तक तो प्लस छः गया है, लेकिन दो से पी जो गया है प्लस आठ गया है, दो से फिर से यहाँ तक पी आता है तो वो आठ गया है। तो आंसर हमारे पास हो जाएगा कौन असंगत है, तो हमारा समूह का हिस्सा नहीं है, वो है सी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसके द्वारा through the broken glass and autobiography, through the broken glass and autobiography नामक लिखा गया है पुस्तक, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, टी एन सेशन के द्वारा लिखा गया है। अगला है, गार्ड कोशिकाओं में खाली स्थान प्रवाहित होने पर वे फूल जाते हैं जिससे स्टोमाटा का छिद्र खुल जाता है। आंसर हो जाएगा ए, पानी। गार्ड कोशिकाओं में पानी प्रवाहित होने पर वे फूल जाते हैं जिससे स्टोमाटा का छिद्र खुल जाता है। रासायनिक प्रकाशहीन प्रतिक्रिया क्लोरोफिल के स्ट्रोमा में होती है। एंजियोस्पर्म के प्रजनन भाग खाली स्थान में स्थित होते हैं और इसका सही आंसर हो जाएगा बी, पुष्प। एंजियोस्पर्म के प्रजनन भाग पुष्प में स्थित होते हैं। पुष्प के चार मुख्य भाग होते हैं, बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमांग और जायांग। एंथ्रोलॉजी में पुष्पों का अध्ययन किया जाता है और एंजियोस्पर्म के फूलों के पौधे के रूप में जाना जाता है। ज्वाला कोशिकाएं फ्लेम सेल खाली स्थान में पाई जाती है और इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, प्लेनेरिया। ज्वाला कोशिकाएं फ्लेम सेल प्लेनेरिया में पाई जाती है। नेक्स्ट है, ग्यारह क्रमागत धनांक पूर्णांकों के औसत जो है वो डी है। यदि अंतिम दो संख्याओं को हटा दिया जाए तो औसत में कितनी वृद्धि या कमी हो जाएगी। तो अगर मान लिया कि एक से लेके यहाँ पर ग्यारह तक है तो यहाँ जो औसत हमारे पास हो जाएगा वो बीच में होगा, वो कितना होगा, वो डी दिया हुआ है। तो हमारे ग्यारह में तो ये किसका, ये छठा का होगा, ये ग्यारह का, यानी ये छठा का मान होगा जिसका डी होगा। अब लास्ट का जो है ग्यारह और दस को हटा दिया गया है, यानी अब बचेगा नौ, और नौ में औसत कहाँ पे चला जाएगा, तो ये पाँचवा पर चला जाएगा। चार इधर होगा, चार इधर होगा और एक ये होगा, यानी पाँचवें पर औसत चला जाएगा। तो इन दोनों के बीच डिफरेंस कितना हुआ, एक का हुआ, एक की कमी होगी, आंसर ए हो जाएगा। अगला है, दिसंबर 2018 में कौन सी तिथियों को बुधवार होगा।
तो आइए इसे निकालते हैं। यहाँ पर 1 दिसंबर 2018 को निकालने के लिए क्या करना होगा, पहले 1 दिसंबर को निकालते हैं तब उस महीने का निकल जाएगा। 2000 वर्ष को लेंगे, 17 वर्ष को लेंगे, उसके बाद 11 माह को लेंगे और प्लस दिसंबर का एक दिन का लेंगे। अब 2000 वर्षों में विषम दिनों की संख्या 0, 17 वर्षों में विषम दिनों की संख्या कितना हो जाएगा, एक तो हमारे पास जो आ जाएगा वो 17 पूरे हो जाएगा, उसमें हमारा जो है कितने लीप वर्ष है वो भी हमें देखना होगा। तो लीप वर्ष कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, तो 17 4 कितना 21, तो इसमें भी 0 विषम दिन हो गया। 11 माह में कितना विषम दिन होगा, तो ये जोड़ेंगे 3 प्लस 0 प्लस 3 प्लस 2 हर महीने के अगर हम जोड़ते हैं तो इस तरह के आ जाएगा। 11 महीना कितना बटा सात करेंगे तो ये भी विषम दिनों की संख्या छब्बीस बटा सात आएगा, यानी 5 दिन होगा। और लास्ट का एक दिन का विषम दिन 1, यानी टोटल विषम दिन हमारे पास कितना आ गया, तो 2 तो 0 आ गया था, एक 5 एक एक आया था 6, यानी छः बटा सात अगर करें तो यानी विषम दिनों की संख्या 6 ही रह जाएगा। तो विषम दिन की संख्या अगर 6 है तो वो कौन सा दिन पड़ेगा, यानी 1 दिसंबर को कौन सा दिन पड़ रहा है, तो वो पड़ रहा है शनिवार। क्या पड़ रहा है, शनिवार। रविवार को 0 मानेंगे, सोमवार को 1, मंगलवार को 2, बुधवार को 3, बृहस्पतिवार को 4, शुक्रवार को 5, शनिवार को 6। अब 1 दिसंबर के दिन तो शनिवार आ गया है, तो 5 दिसंबर का दिन शनिवार प्लस 4 दिन करेंगे तो वो बुधवार आएगा। अतः दिसंबर 2018 में बुधवार का दिन जो होगा वो पूछ रहा है, तो 5 तारीख को आएगा, फिर 12 को आएगा, फिर 19 को आएगा, फिर 26 को आएगा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा बी। नीचे दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द का चयन करें। परीक्षा, सफलता, मैच। आंसर हो जाएगा डी, विजय। परीक्षा में सफलता मिलता है, मैच में विजय मिलता है। नेक्स्ट है, नवंबर 2023 को किस बॉलीवुड अभिनेत्रियों को भारत के चौवनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के उद्घाटन समारोह में भारतीय सिनेमा में विशेष पहचान बनाने के लिए सम्मानित किया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा बी, माधुरी दीक्षित को। चौवनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में जो है भारतीय सिनेमा में विशेष पहचान बनाने के लिए सम्मानित किया गया है। और आलिया भट्ट को सऊदी अरब के रियाद में आयोजित जॉय अवार्ड 2024 में सम्मानित किया गया है। वहीदा रहमान को तिरपनवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2023 दिया गया है। अगला प्रश्न है कि एम्बलिका ऑफिसिनेलिस, जिसका भारतीय स्थानीय नियम है, का उपयोग च्यवनप्राश निर्माण में किया जाता है। एम्बलिका ऑफिसिनेलिस जो है भारतीय स्थानीय नाम क्या है, इसका उपयोग च्यवनप्राश के निर्माण में किया जाता है। आंसर जो हो जाएगा ए, आंवला। अग्निबान S O R T E D किससे संबंधित है, यानी अग्निबान सॉर्टेड किससे संबंधित है? सही आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा ए, निजी उपग्रह प्रक्षेपण यान से। भारत की पहली स्वायत्त नेविगेशन सुविधा Tihan technology innovation hub on autonomous navigation कहाँ स्थापित की गई है? आंसर हो जाएगा एक, आईआईटी हैदराबाद में स्थापित किया गया है। 3 वर्ष पूर्व 5 सदस्यों के एक परिवार की औसत आयु जो है वो 17 वर्ष थी। एक बच्चे के पैदा होने से आज परिवार की आयु वही है, बच्चे की वर्तमान आयु क्या हो जाएगा? अगर मान लिया कि सत्रह वर्ष था पाँच सदस्यों को, तो सबसे पहले तो सत्रह गुना क्या हो जाएगा, अगर एक बच्चा भी आ गया तो छः हो जाएगा, उसमें से घटा देंगे सत्रह गुना पाँच और प्लस पाँच आदमी के तीन तीन साल हो गए तो बच्चे का हमारे पास उम्र आ जाएगा। तो ये हो जाएगा एक सौ दो और माइनस पचासी और प्लस पंद्रह यानी हो जाएगा कितना सौ, तो एक सौ दो माइनस सौ बराबर दो वर्ष। आंसर जो हो जाएगा सी। नीचे दी गई आकृति का केवल एक बार प्रयोग करके तीन समूह बनाइए, इस तरह बनने वाला तीन समूह कौन होगा? इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, वो हो जाएगा सी। कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा। अगर एक तीन नौ को इस तरह देखेंगे और दो पाँच छः को एक तरह का देखेंगे और चार सात आठ को एक जैसा देखेंगे। अगला प्रश्न है, कौन सा कथन जो है प्रश्न को उत्तर देने के लिए पर्याप्त है कि पचास छात्रों की एक कक्षा में ऊपर से एक्स का स्थान क्या होगा? तो बाई का स्थान एक्स से चार स्थान नीचे है और नीचे से तीसवा है। जेड का स्थान एक्स से दो स्थान ऊपर है और नीचे से बत्तीसवा है। इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। दिए गए प्रश्न को उत्तर देने के लिए या तो एक या दो दोनों पर्याप्त है। विलियम सामोई रूतो, जिन्होंने हाल ही में दिसंबर 2023 में भारत का दौरा किया है, किस देश के राष्ट्रपति है? विलियम सामोई रूतो। आंसर हो जाएगा ए, केन्या के हैं। अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन नवंबर महीने में दिल्ली आयोजित होने वाले टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता के लिए भारत के यात्रा पर आए थे। और तंजानिया के राष्ट्रपति सामिया सुलुहू हसन अक्टूबर 2023 की भारत तंजानिया व्यापार एवं निवेश मंच की बैठक के लिए भारत की यात्रा पर आए थे। ये था एएलपी टेक्नीशियन के प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।